Hello guys, welcome back. और आज हम खेलने जा रहे हैं एक ब्रांड न्यू मोबाइल गेम जो कि है tomorrow survival. वैसे गाइस ये गेम हमने पहले भी खेला था एंड अभी कुछ दिनों से काफी ज्यादा मेरे को रिक्वेस्ट आ रही थी कि भाई यार tomorrow survival का SEASON 2 कंटिन्यू करो। फिर क्या था गाइस, आप लोगों की रिक्वेस्ट थी, मैंने डिसाइड करा क्यों ना हम tomorrow survival का SEASON 2 कंटिन्यू करते हैं। एंड फाइनली यार मैं लेके आ चुका हूं आप सभी भाइयों के लिए tomorrow survival का एक brand new game play. And अभी जो है ना गाइस इस गेम पे हमें सारा का सारा सामान खुद कलेक्ट करना होता है, सेम एज survival game. अभी जो है ना गाइस सबसे पहले तो मैं यहाँ पे अपने के लिए थोड़ा सा बेरीज वगैरह कर लेता हूँ कलेक्ट, क्योंकि गाइस आपको पता है survival game पे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है फूड। तो गाइस यहाँ पे मैंने कुछ बेरीज वगैरह कलेक्ट करी। अभी जो है ना उन बेरीज को मैं खा भी लेता हूँ क्योंकि अपने को पेट पूजा जो करनी है। ओके गाइस मैंने यहाँ पे बेरीज वगैरह खा लिया। अभी लगता है मेरे को यहाँ पे कुछ घोस्ट को मारना पड़ेगा। ओके गाइस ये रहा भूत, तो चलिए फटाफट से इसको मारने का ट्राई करते हैं। एंड अभी मेरे पास कोई भी वेपन नहीं था तो मुझे इसको हाथ से मारना पड़ा। एंड उसमें फाइट में जो है ना गाइस अपना हेल्थ काफी ज्यादा कम हो गया था। तो मुझे गाइस यहाँ पे अभी बैंडेजेस चाहिए होंगे। तो बैंडेजेस जो है यहाँ पे फाइबर से बनते हैं। एंड जितने भी गाइस यहाँ पे फाइबर्स है ना वो सारे के सारे मैं कलेक्ट कर लूंगा। ओके गाइस इससे मैं फाइबर कलेक्ट करता हूँ। तो अभी जो है ना मेरे को थोड़ा सा फाइबर वगैरह और कलेक्ट करना होगा। तो ओके फाइबर से मैं बैंडेजेस बना सकता हूँ। नहीं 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 गाइस, फाइबर से बनेगा क्लॉथ एंड क्लॉथ से बनेगा बैंडेजेस। तो चलो अभी मैं देख रहा यार बैंडेजेस किधर गए, बैंडेजेस तो बने ही नहीं अभी। तो चलो गाइस अभी मेरे को लगता है थोड़ा सा फाइबर वगैरह और कलेक्ट करना होगा मेरे को, उससे हम लोग क्लॉथ्स बनाएंगे, क्लॉथ से जो है ना बैंडेजेस। तो लगता है गाइस इतने में तो अपना काम बन जाएगा। तो इसका भी जो है ना मैं क्लॉथ बना लेता हूं। अभी भी नहीं यार, अभी भी हमें थोड़ा सा क्लॉथ की और जरूरत है बैंडेजेस बनाने के लिए। तो मुझे एक दो फाइबर के ट्रीज और चाहिए, वो कलेक्ट करके आता हूं पहले। अभी जो है ना गाइस एक फाइबर ये रहा एंड उसको कलेक्ट करते हैं। तो I hope guys इतना फाइबर मैंने कलेक्ट कर लिया है कि हम लोग जो जो है ना बैंडेजेस बना सकें। ओके यहाँ पे मैंने कुछ बैंडेजेस क्राफ्ट करने के लिए लगा दिया है। वैसे गाइस हमारी फाइट जो हुई थी ना उससे हमारी हेल्थ काफी ज्यादा कम हो गया था। तो सबसे पहले अपनी हेल्थ को फुल करते हैं। ओके गाइस यहाँ पे अपना हेल्थ तो फुल हो चुका है। अभी जो है ना यार मेरे को वुड वगैरह कलेक्ट करने के लिए हैचेट बनाना है एंड हैचेट बनाने के लिए चाहिए होगी मेरे को वुड एंड स्टोन। तो फटाफट से यार मैं वुड वगैरह कलेक्ट करता हूँ अपने पत्थर से। तो लगता है मेरे को एक ट्रीज काटने में लगभग 10 वुड मिल रहा है, जो कि काफी ज्यादा बढ़िया है पहले से, क्योंकि गाइस पहले जो था ना काफी कम वुड मिलता था जिसमें काफी ज्यादा दिमाग खराब होता था। अब जो है ना गाइस काफी ज्यादा सही कर दिया गेम को।
तो मुझे लगता है मेरे को थोड़ा सा स्टोन्स वगैरह चाहिए। अभी मेरे को स्टोन्स के रॉक्स ढूंढने हैं जहां पे से हमें मिलेगा काफी ज्यादा अमाउंट में स्टोन्स। तो जब तक गाइस यहाँ पे मैं स्टोन्स का रॉक ढूंढता हूँ, तो यार वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो भी हमारी इस वीडियो में नए एंड जिसने भी अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज गाइस चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। अगर वीडियो पसंद आते तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना। ओके गाइस यहाँ पे मेरे को रॉक मिल चुका है, फटाफट से उससे मैं स्टोन्स वगैरह कलेक्ट कर लेता हूँ। तो एक रॉक से मेरे को कितना स्टोन्स मिला एंड उतना तो मिल ही गया होगा कि मैं हैचेट्स बना सकूँ। फिर भी गाइस एक एक्स्ट्रा और है यहाँ पे, उसको भी हम कलेक्ट कर लेते हैं। तो ठीक है गाइस मैंने दो रॉक्स तोड़ दिए हैं एंड अभी जो है सबसे पहले तो मैं अपने के लिए पिकेक्स बनाता हूँ, आई मीन हैचेट बनाता हूँ एंड उसके बाद जो बनाएंगे ना मैं पिक बनाऊंगा अपना स्पीयर I mean. And उसके लिए मेरे को थोड़ा सा स्टोन्स और चाहिए, तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा स्टोन्स के रॉक्स देखता हूँ जिससे मेरे को स्टोन मिल सके। तो भाई यहाँ पे तो लग नहीं रहा मेरे को। चलो अपन लोग ना अपने के लिए पिकेक्स बना लेते हैं एंड पिकेक्स के लिए मेरे को थोड़ा सा वुड चाहिए। स्पीयर तो मैंने ऑलरेडी बना लिया है एंड हाँ गाइस मेरा पिक भी बन के रेडी हो चुका है। तो चलिए अभी जो है ना हम लोग फटाफट से यहाँ पे मेरे को हिरन को मारना है, तो मुझे हिरन ढूंढना पड़ेगा, हिरन किधर है। तो चलो गाइस अभी जो है ना हम लोग आगे चलते हैं एंड वहां पे देखेंगे। भाई इधर ही होना चाहिए। तो चलो यार जब तक वो नहीं मिल रहा है तो हम ऐसे करते ना वुड वगैरह कलेक्ट करते करते आगे निकलते हैं। ओके गाइस ये रहा। तो मुझे जो है ना थोड़ा सा छुप के जाना पड़ेगा क्योंकि अगर ज्यादा तेज गया ना गाइस ये यहां पे से भग जाएगा। सो अपने को काफी ज्यादा आराम से चलना है एंड मारने का ट्राई करो। ओके गाइस यहाँ पे मैंने मारा एंड इसमें देखते हैं हमें क्या मिलता है। लगभग गाइस इससे मेरे को चार मीट मिली है एंड एक बोन मिला है। तो मैंने गाइस वो दोनों के दोनों चीज कलेक्ट कर लिया है। बोन का भी यूज आ सकता है एंड अभी मुझे बोन का यूज के बारे में इतना नहीं पता। एंड अभी गाइस मेरे को अपने के लिए कैंप फायर बनाना है क्योंकि मुझे अपने के लिए फूड वगैरह भी कुक करना है। तो फटाफट से हम कैंप फायर बनाते हैं एंड कैंप फायर बनाने के लिए मेरे को काफी अच्छी अमाउंट में जो है ना वुड एंड स्टोन्स चाहिए। तो फटाफट से यार मैं वुड वगैरह कलेक्ट करता हूँ क्योंकि गाइस आपको पता है यार survival game का लाइफ लाइन है वुड। तो चलो काफी ज्यादा अमाउंट में वुड कलेक्ट करते हैं एंड उसके बाद जो है ना हम अपना कैंप फायर बनाएंगे। तो I hope guys मुझे लगता है इतना वुड में तो अपना काम इजीली बन जाएगा। अभी जो है ना हम लोग फटाफट से अपना कैंप फायर बना लेते हैं। तो मुझे कैंप फायर प्लेस करने के लिए अपने बेस के पास में जाना पड़ेगा जो कि अभी हमने बनाया नहीं है। मे बी हम अपना बेस जो है ना वो नेक्स्ट वीडियो में बनाएंगे। तो क्योंकि गाइज अभी जो है ना हम थोड़े से ट्यूटोरियल्स कंप्लीट कर रहे हैं एंड उसे कंप्लीट करने में काफी ज्यादा टाइम लगने वाला है। तो यार यहाँ पे अपना कैंप फायर बन के रेडी हो चुका है। फिर भी मैंने डिसाइड करा कि मैं थोड़ा सा ना वुड वगैरह एक्स्ट्रा फार्म कर लेता हूँ।
तो अपन लोग कैंप फायर अपना काफी ज्यादा दूर प्लेस करेंगे क्योंकि गाइज यहाँ पे तो हमें अपना बेस बनाना है। तो पहले मैं एग्जैक्ट लोकेशन देख लूं। ओके यार ये अपना बेस का लोकेशन है। वैसे हम बेस के अंदर भी कैंप फायर प्लेस कर सकते हैं। नहीं गाइज अपन लोग बेस के अंदर अपना कैंप फायर प्लेस नहीं कर सकते हैं। सो मैंने डिसाइड करा मैं अपना कैंप फायर ना यहाँ पे प्लेस करता हूँ जो कि काफी ज्यादा बढ़िया है। अभी अपने के लिए थोड़ा सा हम फूड वगैरह कुक करते हैं। यार हम स्प्लिट करके नहीं डाल सकते क्या? मुझे तो नहीं लगता हम स्प्लिट करके डाल पाएंगे। चलो कोई नहीं गाइस, हम ऐसे करते हैं ना पूरा एक स्टैक ही डाल देते हैं एंड कुछ कॉइन्स लगेंगे। तो मैं ऐसे करता हूँ ना फटाफट कॉइन्स का यूज करता हूँ क्योंकि फूड कुक होने में काफी ज्यादा टाइम लगता है। एंड अभी गाइस हम लोग इतना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहते। तो गाइस यहाँ पे हमारा फूड वगैरह कुक हो चुका है एंड अभी मेरे को यहाँ पे अपने के लिए बैकपैक बनाना पड़ेगा। एंड बैकपैक के लिए भी एज यूजुअल मेरे को वुड एंड फाइबर चाहिए। तो फटाफट से यार मैं वुड वगैरह कलेक्ट करता हूँ। तो अभी जो है फाइबर यहाँ पे से मिल चुका है मेरे को एंड लगता है इतने में तो काम बन जाएगा। सो फाइनली अभी जो है अपन लोग अपने के लिए बैकपैक बना लेते हैं। एंड गाइज यहाँ पे हमारा बैकपैक बन चुका है। अब टाइम आ चुका है यहाँ पर से निकलने का, काफी खतरनाक जंगल में जाने का, ठीक है। तो चलिए गाइज हम फटाफट से यहाँ से निकलते हैं। वैसे अपने हाथ में मैं स्पीयर रख लेता हूँ क्योंकि मुझे पता नहीं है वहां पे काफी ज्यादा खतरनाक जानवर हो सकते हैं। तो फाइनली गाइज यहाँ पे हम लोग निकल चुके अपने मेन प्लेयर बेस से एक ग्रीन वुड में। तो चलो यार ग्रीन वुड चलते हैं एंड वहां जाके देखेंगे कि वहां क्या क्या डिफिकल्टीज होगी। ओके सोलो टीम, तो मैं तो सोलो हूं। तो चलो गाइज ऐसे करते हैं ना अपन लोग सोलो ही निकलते हैं। सो गाइज यहाँ पे मेरे को ग्रीन वुड जाने के बाद कुछ रिवॉर्ड्स मिले, वो सारा का सारा कलेक्ट करते हैं। Okay take item from the storage. तो फटाफट से हम आइटम्स वगैरह ले लेते हैं जो कि हमारे स्टोरेज से मिला है, क्योंकि उनकी काफी ज्यादा जरूरत पड़ेगी अपने को। ओके ये रहा स्टोरेज बॉक्सेस एंड यहाँ पे मेरे को कुछ क्लॉथ्स मिले, कैनन मीट मिला एंड वाटर मिला, जो कि यहाँ पे काफी ज्यादा यूज काम का आएगा। तो चलो गाइज अभी जो है ना मेरे को यहाँ पे ट्रैश कैन को ओपन करना पड़ेगा, लगभग 10 ट्रैश कैन को, जिससे हमें डेफिनेटली कुछ ना कुछ तो कंपोनेंट्स मिलेगा। जैसे हमें लास्ट डे में स्पीयर मिलता है ना, इसमें भी हमें कुछ ना कुछ कचरा मिलता है जिससे हम कुछ ना कुछ नई चीज बनाएंगे। वो धीरे धीरे गाइस आगे पता चलेगा। अभी मुझे ये छोटा सा मैप है ग्रीन वुड का एंड यहाँ पे एक्सप्लोर करना है। तो चलो यार अभी मैं सबसे पहले ये घर देखता हूँ जो कि अबेंडेंट है एंड डेफिनेटली इसमें भी कुछ ना कुछ ट्रैश कैंस तो होंगे जिनसे हमें काफी अच्छा सामान मिलेगा। अबे अबे ज़ॉम्बीज मारना पड़ेगा भाई इसको, तो स्पीयर से मैं ऐसे भरता हूँ ना इजीली मर जाएगा। तो गाइज ये तो मर चुका है एंड अभी मैं अंदर चल के देखता हूँ अंदर क्या क्या मिलेगा। चलो ये ड्रॉल को खोलते हैं। कुछ नहीं गाइस, पूरा सड़ा हुआ सामान था एंड कुछ पॉली बैग्स थे। इससे क्या मिलेगा? ओके यार इससे मेरे को काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज नेल्स मिली है। तो यार नेल्स आप लोग लेके चलिए क्योंकि वो काफी ज्यादा काम की होती है।
तो भाई देख लीजिए हमें यहाँ पे इतना अच्छा सामान मिल चुका है। एंड अभी जो है ना गाइस यहाँ पे कुछ भी नहीं है। सो हम ऐसे कहते हैं ना यहाँ पे से बाहर निकलते हैं। अब बोन्स मिला मेरे को ज़ॉम्बीज में एंड अब बोन्स भी उठाता हूँ यार। ओके आगे कुछ ना कुछ तो है, तो चलिए हम आगे चल के देखते हैं आगे क्या है। वहां पे कुछ कैंस के ट्रैश कैन के मेरे को लोगो साइन हो रहे हैं, तो मुझे लगता है अंदर कुछ ना कुछ तो मिलेगा। और देखो गाइस एवरग्रीन विलेज, अबे ये सुअर आ गए यहाँ पे, सब भागो पीछे। सुअर डेफिनेटली मेरे को मार देंगे, तो मुझे लगता है ऐसा भागना पड़ेगा। वैसे इसको मारने का ट्राई करें। अरे गाइस ये डैमेज काफी गंदा दे रहा है, नहीं नहीं इसको नहीं मार पाऊंगा। ऐसे करते हैं इनसे निकलते हैं। भाई बच के निकल गए बाहर। वैसे यार अगर हम लोग एक्सप्लोर कर दिए ना उस जगह को तो डेफिनेटली अपने को काफी अच्छा रिसोर्सेज मिल जाएगा। तो मैं ऐसे करता हूँ ना, सबसे पहले अपने के लिए बैंडेजेस बना लेता हूँ एंड उसके बाद हम वहां पे जाने का ट्राई करेंगे एंड देखेंगे गाइस कि हमें वहां पे क्या क्या मिलता है। चलो अपने ने अपन लोगों ने बैंडेज पट्टियां वगैरह तो कर ली है एंड फाइनली अब हम निकलते हैं आगे के लिए एंड वहां पे देखेंगे गाइस कि हमें ट्रैश कैन के अंदर कोई इंपॉर्टेंट सामान मिलेगा या नहीं मिलेगा, क्योंकि गाइस इसकी सिक्योरिटी काफी ज्यादा खतरनाक है। तो मुझे लगता है डेफिनेटली उसके अंदर कुछ ना कुछ तो खास मिलेगा। तो अभी हम लोग सीधा रास्ते नहीं चलेंगे, ऐसे करते हैं यहां पे से इसको मारने का ट्राई करेंगे। ओके मुझे लगता तो नहीं है ऊपर आ पाएगा। ओके यार ये बिल्कुल भी अपन को डैमेज नहीं दे पा रहा है। नहीं डैमेज तो दिया गाइस थोड़ा सा। तो चलो ओके बैंडेजेस लगा लेता हूं मैं, क्योंकि हेल्थ अपना थोड़ा सा कम है। एंड अंदर जो है ना गाइस काफी ज्यादा सुअर है। ओके इससे मेरे को थोड़ा सा मीट मिला है, बोन्स मिली है और मेरे को लेदर मिला है। ओके देखो गाइस ये डिग्गी है, इसको ओपन करता हूँ, इसमें भी कचरा मिला। अबे ओए सुअर आ गए, मेरे को लगता है मारना ही पड़ेगा, इनसे फाइट लेनी पड़ेगी। ठीक हुआ स्पीयर बना के आया था मैं, अगर स्पीयर नहीं रहता तो गया था मैं। अबे भाई एक साथ तीन तीन कहां से आ गई है। ओके गाइस एक बचा हुआ है लास्ट का, इसको मारना पड़ेगा। ओके मर गया। तो चलो गाइस सबसे पहले तो इनसे मैं मीट, लेदर एंड बोन्स वगैरह उठा लेता हूं एंड उसके बाद जो है ना हम अंदर को एक्सप्लोर करेंगे एंड देखते हैं यार अंदर अपन को क्या क्या मिलेगा, क्योंकि ये मिसेस था ना तो वो तो करना बनेगा ही। तो चलो गाइज अभी ओके एक कैन यहाँ पे तो नहीं है ना। ओके यहाँ पे तो नहीं है, अंदर चलना होगा। तो डोर ओपन करते हैं एंड यहाँ पे भी गाइज एक दो ड्रॉल्स हैं, इनको ओपन करके देखते हैं इनमें से क्या मिलता है। ओके वाटर बॉटल्स मिले एंड खाली वाटर बॉटल्स मिली, तो खाली वाटर बॉटल्स को भी मैं उठा लेता हूँ क्योंकि गाइज उनका डेफिनेटली कुछ ना कुछ यूज तो आएगा। तो अभी जो है ना गाइज कुछ भी हमें सामान यहाँ पे ड्रॉप नहीं करना है, क्योंकि कुछ भी हमें पता नहीं है कि क्या चीज किस काम पे आएगा। एंड यहाँ पे मेरे को पैन मिला था, पैन का क्या काम आएगा <laughs> वो आगे पता चलेगा। सबसे पहले मैं दूसरा ड्रोल ओपन करता हूँ, इसमें भी गाइस कुछ कचरा वगैरह था।
ओके सो फाइनली गाइज हम लोगों ने जो है ना 10 ट्रैश कैंस ओपन कर लिए हैं और अभी जो है ना गाइज हम फटाफट से इस मैप से निकलते हैं बाहर प्लेयर एरिया में चलने के लिए, क्योंकि अपन लोगों ने यहाँ का मिशन तो कंप्लीट कर लिया है। सो फाइनली गाइज हम अपने एरिया में पहुंच चुके हैं एंड अभी जो है ना गाइज हमें सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, जितना भी सामान हमारे पास है ना वो हम अपने स्टोरेज बॉक्सेस में डाल देते हैं। तो चलो गाइज फटाफट से ये सामान स्टोरेज बॉक्सेस में डालते हैं। वाटर बॉटल्स अपने पास रखेंगे कि वाटर बॉटल्स का यूज आ सकता है और बैंडेजेस भी। और जो कुक फूड है ना गाइस वो हम अपने बैकपैक में रखेंगे क्योंकि हमें फूड का काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत होगा। कैनन मीट हम लोग रख देते हैं अपने स्टोरेज बॉक्सेस में क्योंकि गाइस कभी हम नए मैप को एक्सप्लोर करेंगे ना तो कैनन मीट वहां लेके चलेंगे। अभी मैं थोड़ा सा अपने के लिए फाइबर वगैरह कलेक्ट करता हूँ एंड वुड्स वगैरह कलेक्ट करते हैं क्योंकि गाइस अभी हमें पानी का जुगाड़ करना है। तो सबसे पहले सबसे बढ़िया जो है ना वो रेन कैचर है। तो चलो अभी जो है ना हम लोग फटाफट से अपने के लिए रेन कैचर बनाते हैं। कुछ रिवॉर्ड्स मिले मेरे को एंड वो भी मैं कलेक्ट कर लेता हूँ। तो चलो गाइज अभी हम लोग फटाफट से रेन कैचर बनाते हैं एंड रेन कैचर के लिए मेरे को थोड़ा सा क्लॉथ चाहिए एंड क्लॉथ देखता हूँ गाइज मेरे स्टोरेज बॉक्सेस में है या नहीं है। स्टोरेज बॉक्सेस में तो क्लॉथ्स नहीं है, तो मुझे फाइबर कलेक्ट करना पड़ेगा एंड फाइबर से जो है ना गाइज हम लोग क्लॉथ बनाएंगे। ओके यार अभी मेरे को एक क्लॉथ चाहिए एंड अभी अपने पास फाइबर नहीं है, तो सबसे पहले मैं फाइबर देखता हूँ यहाँ पे। देखो अभी क्लॉथ फाइबर ढूंढता हूँ। ओके यहाँ पे मेरे को फाइबर मिला। अब लगता है मैं क्लॉथ तो बना लूंगा। तो चलिए गाइज ओके फाइनली हम लोगों ने क्लॉथ बना लिया। एंड जल्दी से गाइज अपना जो है ना रेन कैचर को क्राफ्ट करते हैं एंड फटाफट से उसको प्लेस भी कर देंगे। तो ऐसे करते हैं हम रेन कैचर को यहां पे कहीं पे प्लेस करेंगे। ओके गाइस फाइनली हम लोगों ने रेन कैचर यहाँ पे प्लेस कर लिया है एंड आज जो है गाइस हमने काफी ज्यादा काम किया एंड आज की वीडियो के लिए बस गाइस इतना काफी है। एंड अपना बेस वगैरह जो है ना गाइस हम नेक्स्ट वीडियो पे बनाएंगे जो कि काफी ज्यादा शानदार होगा। एंड नेक्स्ट वीडियो में जो है ना हम काफी ज्यादा नई जगह को एक्सप्लोर करेंगे। तो चलिए गाइस आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। आई होप गाइस आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो एंड मन करे तो यार चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो चलिए गाइज अभी जो है ना सबसे पहले मैं जाने से पहले अपने के लिए पानी भी भर ही लेता हूँ एंड उसके लिए मेरे को चाहिए खाली बोटल्स एंड फटाफट से गाइज खाली बोटल्स हम यहाँ पे लगा देते हैं एंड जल्दी गाइज उन सारी की सारी बोटल्स में जो है ना पानी भर जाएगा। तो गाइज इसका यूज यही है, ये काफी अच्छी अमाउंट में जो है ना पानी वगैरह कलेक्ट करेगा। तो चलिए गाइज मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, see you guys in next video.
बाय बाय। एंड काफ़ी गजब का गेम है गाइस, काफ़ी ज़्यादा मज़ा आ गया survival करने में। तो चलिए बाय बाय, सी यू.